Principles of cleavage, विदलन के नियम। विदलन को नियंत्रित करने वाले बहुत से कारक होते हैं और उसके आधार पर अनेक जूलॉजिस्ट्स ने कुछ नियम दिए कि किन नियमों से विदलन निर्धारित होता है, रेगुलेट होता है। So these are cleavage principles या विदलन के नियम। इनमें the first law is Sack's law, Sack का नियम। 1877 में सैक ने ये नियम दिया था और ये नियम बताता है कि कोशिकाएँ एक समान पुत्री कोशिकाओं में विभाजित होती हैं, ब्लास्टोमियर्स डिवाइड होती हैं और उससे जो डॉटर ब्लास्टोमियर्स बनती हैं वो उनके समान ही होती हैं। दूसरा पॉइंट है सैक के नियम का कि प्रत्येक विभाजन का नया तल पूर्व विभाजन के तल को लंबवत रूप से काटता है ताकि कोरक खंड की आकृति गोलाकार बनी रहे। Means successive plane of division जितने भी होते हैं वो अपने प्रीसीडिंग वाले के परपेंडिकुलर होते हैं, उसके लंबवत होते हैं। ये दूसरा पॉइंट है सैक के नियम का। दूसरा नियम हार्टविग का नियम है और हार्टविग ने यह बताया कि जितने भी कोरक खंड होते हैं वो एक समान आकार वाली कोशिकाओं में विभाजित होते हैं, चाहे योग का वितरण असमान हो। हार्टविग ये कहना चाह रहा है कि ओवम में अमाउंट ऑफ योग के आधार पर, देखिए हमने पढ़ा था कि कई प्रकार के ओवम होते हैं, माइक्रोलेसिथल, मेगालेसिथल, आइसोलेसिथल। तो अमाउंट योग का अलग-अलग टाइप के ओवम्स में अलग-अलग होता है, ओवम, ओवा में अलग-अलग होता है। तो हार्टविग ये कहना चाह रहे हैं कि कोरक खंड एक समान आकार वाली कोशिकाओं में विभाजित होंगे, चाहे योग का वितरण, उसका डिस्ट्रीब्यूशन असमान हो, चाहे वो एग हमारा टीलोलेसिथल हो या आइसोलेसिथल हो या किसी भी प्रकार का हमारा ओवम है और डिस्ट्रीब्यूशन चाहे जैसा है योग का, लेकिन जहां भी क्लीवेज हो रहा है और उस क्लीवेज से जो ब्लास्टोमियर्स का निर्माण हो रहा है वो कोरकखंड या वो ब्लास्टोमियर्स एक समान आकार वाली कोशिकाओं में विभाजित होते हैं, डिवाइड होते हैं। और हार्टविग के लॉ का दूसरा पॉइंट है कि नया विभाजन मुख्य अक्ष के लंबवत होता है ताकि कोशिकाओं की आकृति गोलाकार बनी रहे। वही वाला पॉइंट है, सैक के नियम को ही एक तरह से ये जस्टिफाई कर रहा है कि जो भी नया विभाजन होता है वो मुख्य अक्ष के लंबवत होता है, ताकि कोशिकाओं की आकृति गोल बनी रहे, स्फेरॉइडल बनी रहे। तीसरा नियम बेलफोर्स लॉ, बेलफोर का नियम। बेलफोर का नियम ये बताता है कि विदलन की दर अंडे के किसी भी क्षेत्र में योग की मात्रा के विलोमानुपाती होती है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है। तो इसको हम इस तरीके से भी बता सकते हैं कि जैसे जो रेट है क्लीवेज की, rate of cleavage, rate cleavage की जो है विदलन की दर है is inversely proportional to the amount of yolk.
मीन्स जितना ज़्यादा योक होगा विदलन की दर उतनी ही कम होगी, विदलन उतना ही धीमा होगा। ये बैलफोर का नियम है। चौथा नियम है फ्लूजर्स लॉ या फ्लूजर का नियम। इसके अनुसार माइटोटिक स्पिंडल हमेशा कम प्रतिरोध वाली दिशा में निर्देशित रहते हैं। मीन्स माइटोटिक स्पिंडल उस दिशा में निर्देशित रहेगा, उस दिशा की तरफ एलोंगेट होगा जिधर मिनिमम रेजिस्टेंस होगा या कम से कम प्रतिरोध होगा। तो ये principles of cleavage. Thanks for watching.